नमस्ते, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में बेसिकली हम analysis करेंगे किसके बारे में, अभी हम बात करेंगे Triton Valves Limited के बारे में। तो यहाँ पे आ, मैं एक्चुअली एक इंस्टाग्राम पोस्ट देख रहा था तो मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगा। यहाँ पे ऐसे देख पा रहे हैं कि ट्राइटन का जो है अभी जो है लास्ट मार्केट प्राइस था, current market price is fourteen twenty eight. Automotive valves के मार्केट में है। Market cap is not very much, it's a very small cap. और इसका जो मार्केट शेयर है it's basically a micro cap, इसका मार्केट शेयर है seventy five percent. So something which kind of attracted me. और यहाँ पे ओ सी सी एल का भी मैं करूँगा, एन ओ सी एल का और मोलटेक का भी मैं करूँगा। और क्योंकि मोलटेक ये सारे जो चीज़ें हैं आपको समझना पड़ेगा कि यहाँ पे अगर आप फोकस करते हैं किसी मोनोपोली के ऊपर तो आपका ग्रोथ होने का चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो उसी के साथ साथ अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आपको पता है कि लाइक शेयर सब्सक्राइब करना पड़ेगा। और क्योंकि फर्दर अगर आप सब्सक्राइब भी नहीं करते हैं कोई टेंशन नहीं है, लाइक तो कर दीजिए, एटलीस्ट वीडियो को एक लिंक मिल मतलब एक पुश मिलता है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये वीडियो देखने को मिलता है। उसी के साथ साथ अगर आप इस स्टॉक का analysis का इतना लंबा वीडियो नहीं देखना चाहते हैं, एंड तक जाके कंक्लूजन देखना चाहते हैं तो नीचे रहेगा, वहाँ पर जाके आप क्लिक करके लास्ट में जाके आप उसको चेक कर सकते हैं। तो अभी चलिए समझते हैं कि Triton Valves के बारे में। Triton Valves जैसे आप समझ पा रहे हैं it's a company. So company के बारे में अभी जानते हैं। Company is basically it was established in the year nineteen seventy five Uh, as a manufacturer and supplier of automotive tire valves, uh, valve cores and accessories. It is a major O E M, मतलब original equipment manufacturer, uh, and they are supplied supplier to both the tire and the automotive industries. The company was set up by M B Gokarn and is currently managing by uh, managed by his son, Mister Aditya Gokarn. The company had technical collaboration with Peugeot. Uh, ये basically French company है और basically आप समझ पा रहे हैं कि ये family business है। सेवेंटी फाइव नाइनटीन सेवेंटी फाइव में ये आपका एस्टैब्लिश हुआ था। So nineteen seventy five, so nearly fifty years old company and primarily O E M manufacturing है। और कौन सा इंडस्ट्री में इनका फोकस है? They are working in the segment of tyre and automobile industries. और जैसे आप समझ पा रहे हैं कि tyre and automobile industry it's basically growing. और uh, जैसे आप देख पा रहे हैं कि क्लाइंट्स कहाँ पे है, clients are various industries from air conditioning from and hydraulics to aerospace, mining, defence, जहाँ पे भी बेसिकली इंजन्स का काम होता है, इनलेट आउटलेट वाल्व, जिसके आपने डेफिनेटली सुना होगा गाड़ी में जो होता है फोर वाल्व, सिक्सटीन वाल्व, ये सब डेफिनेटली आपने two stroke engine, four stroke engine, अगर आपको पता नहीं है डेफिनेटली थोड़ा बेसिक आइडिया होना चाहिए, क्योंकि जब भी आप किसी बिजनेस का analysis करते हैं तो उस इंडस्ट्री के बारे में, उस प्रोसेस के बारे में, उस प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में जानना थोड़ा सा एटलीस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है, ताकि आप उसको बेहतर तरीके से एनालाइज कर सकें। सो मार्केट शेयर जैसे आप देख पा रहे हैं, it has seventy five percent of the market share in the domestic automotive tube valves and core segments. So automotive tube valves ये क्या होता है, क्या चीज़ है, चलिए जान लेते हैं। Automotive tube valves is basically Triton India, जैसे देख पा रहे हैं already seventy five, it's a amazing thing. Okay okay, perfectly fine. And revenue mix uh, mixture is basically hundred percent of the revenue is uh, from selling tube valves. So it's a very niche product. समझ पा समझ आ रहा है आपको? अभी बहुत बहुत niche product है, ऐसा नहीं कि बहुत huge इसका segment है, huge इसका market है, ये आपका niche segment में काम करता है। Exports contribute around eight percent versus fifteen percent, मतलब इसका export गिरा है। Forty six percent of the revenue is contributed by top five customers.
तो यहाँ पे आपको लग रहा होगा कि मोनोपोली है, बट मेरे को जब मैं एनालिसिस कर रहा हूँ, क्योंकि this is the first time that I am starting about the company, so यही मैं रिकॉर्ड करके आपके लिए शेयर करता हूँ। मैं जब भी रिकॉर्ड करता हूँ तो आ, मैं खुद एनालिसिस करता हूँ, because मेरे को बहुत इंटरेस्टिंग लगा कि भाई 75% मार्केट शेयर है बट मार्केट कैप इतना कम है। और फिर मैंने इसका चार्ट जब चेक किया तो मैं उसको आपको बताऊँगा कि चार्ट देख के मेरे को थोड़ा सा डाउट हुआ, ठीक है। अभी इसका जो टेक्निकल चार्ट है, प्राइस मूवमेंट जब मैंने देखा तो मेरे को थोड़ा सा डाउट हो रहा है, सो मैं उस पर आने वाला हूँ, I am coming to that. 46% आपको समझना पड़ेगा, 50% of the revenue is coming from 5 customers, that that means it already has a very specific, इसका 100% कहाँ से आता है? From selling tube valves, just tube valves वो सेल करते हैं, उसी से वो एक ही मतलब एक प्रोडक्ट या एक रेंज का प्रोडक्ट वही सेल करते हैं। इसका जो रेवेन्यू आता है 50% of the revenue is coming from 5 customers. 5 problem ये हो जाएगा, 5 कस्टमर में से एक भी कस्टमर अगर आपका समहाउ ड्रॉप हो जाता है देन इट्स, ये बहुत एक नेगेटिव चीज़ होता है, because when you are too dependent on a company और a supplier then you become their slave. Although you are a monopoly in your market, but when you become too dependent for your revenue, for your product, for your service, जैसे हमारा इंडिया का प्रॉब्लम क्या होता है, we are too dependent on Saudi Arabia या जो भी है हमारा जो ऑयल इंपोर्ट है उसके लिए हम लोगों के ऊपर इतना डिपेंड करते हैं कि थोड़ा सा भी प्राइस मूवमेंट अगर होता है इंटरनेशनल मार्केट में, हमारा सबसे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है। And we have to you know हमारे जो एंड कंज्यूमर होता है या uh, आम आदमी होता है उसको बहुत दिक्कत जो फेस करना पड़ता है, that is a very big problem. Total R and D expense are 1.17. So R and D ये लोग कुछ नहीं करते हैं। Basically what they do is they are either using the existing technology and they are taking the existing technology and basically interpreting that and उसको एग्जीक्यूट कर रहे हैं। Change in K M P, Mister Appaiah K B was appointed chief operating officer with effective, ठीक है। The company launched an e e-commerce platform for small tire shops which helped expanding the channel base. It also entered into the development of products for air conditioning industry across the industrial and home segment. So सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि automotive tyre valves, okay automotive tyre valves, अरे यार मेरे को समझ में नहीं आया। ऑटोमोटिव टायर वाल्व्स मतलब आपका जो टायर होता है, टायर के अंदर वाल्व होता है ना, जब हवा भरते हैं, वाल्व खोलते हैं तो हवा निकल जाता है, वो हो जाता है automotive tyre valves, valve core and accessories, ठीक है। सो ये क्या करते हैं, आपको समझ में आ गया? मैं अभी दिमाग में यार <laughs> थोड़ा सा automotive tube valves, tube automotive tube valves, tube का वाल्व्स बनाते हैं। Okay okay, so their customer is who? Air conditioning, okay. उनका जो टारगेट है M R F, Apollo, J K tyres and CEAT. इनका जो है R N D centre Mysore Gujarat में है। It's okay okay okay, अरे यार समझ में आ गया आपका जो टायर का जो वाल्व होता है, ट्यूब वेल्व, समझ में आ रहा है? ये ट्यूब का जो वेल्व होता है, ट्यूब का वेल्व लगाते हैं ना आप, हवा भरते हैं उसमें। तो यहाँ पे मैं एक चीज़ देख रहा हूँ कि ये यहाँ पे जिन कंपनी को ये सेल करते हैं वो क्या है बेसिकली गाड़ी का ऑटोमोटिव, ऑटोमोटिव का है, ठीक है, ऑटोमोटिव या आपका माइनिंग का है। बट ये साइकिल इंडस्ट्री को क्यों टारगेट नहीं कर रहे हैं, ये मेरा एक क्वेश्चन है, ये मेरा एक क्वेरी है। साइकिल इंडस्ट्री तो सबसे ज़्यादा तो साइकिल का टायर बिकता है, मतलब कंपेयर टू ऑटोमोटिव टायर, तो वहाँ पे वाल्व तो सेम ही, मतलब ऑलमोस्ट वाल्व अच्छे क्वालिटी का आपको लगाना पड़ता है, ब्रास का लगाना पड़ता है। तो why they are not focusing on the cycle valve segment, so that is something you know to be considered. And बाकी जो आप देख पा रहे हैं, देख रहे हैं, सो अभी तो अबाउट द कंपनी आपको समझ में आ गया होगा। और ये वीडियो मेरे को लग रहा है थोड़ा सा लंबा खींचेगा, but still if you play it faster तो आपको समझ में आएगा। और यहाँ पे जैसे मैं बता रहा हूँ कि मैं खुद एनालिसिस कर रहा हूँ, I am trying to figure out even if a company is a monopoly it might not be worth investing. So ये चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। So the market cap is 145 crore. और उसी के साथ साथ जैसे मैंने बताया कि अभी तक अगर आप देख रहे हैं तो अगर आपको रेगुलर अपडेट चाहिए, बहुत सारे वीडियोस मैं बनाता हूँ आपके लिए ताकि आप जो ट्रेडिंग है इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा सीख पाएँ, मार्केटिंग, Fundamental Analysis के बारे में, बिकॉज यहाँ पे मैं खुद के लिए भी एनालिसिस करता हूँ और वही प्रोसेस मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। अगर यहाँ पे अगर आप देख रहे हैं कि कुछ इंप्रूव कर सकते हैं तो डेफिनेटली मुझे कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली बताइएगा। और उसी के साथ साथ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, कोई भी कुछ प्रॉब्लम है तो कमेंट कीजिए ना, क्या हो रहा है नहीं हो रहा है। So market cap is very small, it's a basically micro cap and stock P is 854. Oh my god, नहीं यार. ROC is uh, 8.69, operating margin <laughs> obviously is very low. Debt 125 करोड़ का डेट है, market cap 145 crore, debt is 125 crore. Pledge percentage नहीं है which is good. Return एक साल में इसने बहुत अच्छा रिटर्न दिया है। प्रॉफिट ग्रोथ गिरा, मतलब प्रॉफिट ग्रोथ खत्म हो गया है, प्रॉफिट ग्रोथ है ही नहीं। Current price is quite high, book value is 770. Okay, this is something which is very interesting. जो ये पार्ट आप देख रहे हैं, जो ये पार्ट आप देख रहे हैं, सो 770 इसका जो है बुक वैल्यू है, current price is 1395. So that is something which is very interesting. Dividend yield is also not very good. Face value is 10, industry P is 28 और इसका पी आप चेक करो, it's huge difference. Promoter holding is 52% which is very nice. And next हम लोग मूव करेंगे, हम लोग कहाँ मूव करेंगे उसके पहले मैं थोड़ा सा यहाँ पे इसका जो चार्ट है वो चेक कर लेता हूँ। तो चार्ट में मुझे बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ देखने को मिला। यहाँ पे इसका लिस्टिंग हुआ था, it's a very old company, इसका लिस्टिंग हुआ था, uh, कब लिस्टिंग हुआ था, it was listed in 14 जनवरी, मतलब नियर अबाउट 2008 में इसका लिस्टिंग हुआ था। सो uh, आपका फोर्टीन ईयर्स पहले इसका लिस्टिंग हुआ था। पर यहाँ पे अगर आप प्राइस मूवमेंट अगर आप चेक करते हैं, प्राइस मूवमेंट इसका लिस्टिंग हुआ था अराउंड टू नाइन, मतलब तीन हज़ार रुपये के वहाँ पे लिस्टिंग हुआ था। लिस्टिंग होने के बाद ये धड़ाधड़ धड़ाधड़ ये गिरा था, फिर ये इसने बाउंस बैक किया था। सो, आप यहाँ पे एक यहाँ पे ये जो लाइन मैंने दिया हुआ है मैं उसके ऊपर बात करूँगा, तो उसके ऊपर गया था, फिर से उसने नीचे गिरा, नीचे गिरा, फिर ये आस्ते आस्ते ऊपर उठा। जिस लेवल पे इसने शुरू किया था उसी लेवल पे मोटा मोटी ये आया था।
उसी लेवल पे आया था, फिर से बहुत भयानक ये गिरा था, मतलब जून 2010 और मतलब एक महीने के अंदर it went from three thousand rupees to seven hundred rupees. तो बहुत फिर गिरते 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 आस्ते आस्ते फिर इसने उठना शुरू किया। 2014 से इसने उठना शुरू किया, अप ट्रेंड इसने दिया है। अब ये डाउन ट्रेंड फिर इसका आ गया था, फिर अभी अप ट्रेंड दिखा रहा है, ठीक है। आप देख पा रहे हैं इसका अप ट्रेंड आ रहा है, यहाँ पे ऐसे आप देख पा रहे हैं कि अप ट्रेंड आपका देख रहे हैं यहाँ पे चल रहा है। सो यहाँ पे हायर हाइज हायर लोज करके ये अप ट्रेंड आ रहा है। बट यहाँ पे एक चीज़ आपने देखा बहुत जो इसका इंटरेस्टिंग है, सो इसका चार्ट पैटर्न जो है ऊपर नीचे ऊपर नीचे बहुत ज़्यादा मतलब मतलब कैपिटल ग्रोथ यहाँ पे कुछ हुआ नहीं है, कोई स्टॉक स्प्लिट भी नहीं दिख रहा है मुझे, कोई कैपिटल ग्रोथ भी मुझे नहीं दिख रहा है। सो टेक्निकल चार्ट देखे अगर मैं Fundamental Analysis के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं देख रहा हूँ कि लॉन्ग टर्म में अगर देख रहा हूँ, लॉन्ग टर्म में तो मुझे कोई ग्रोथ नहीं दिख रहा है, बिकॉज जिसने भी यहाँ पे इस पॉइंट पे दिया हुआ था, जिसने भी इन्वेस्ट किया हुआ था, उसका पैसा अभी तक इसमें उठा नहीं है, और इस ये जो कंपनी है उतना आपका जो डिविडेंड है वो वो भी नहीं देती है। That is something to be concern about. अगर हम बीएसई के वेबसाइट में जाके थोड़ा सा एनालिसिस करने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पे यहाँ पे नो बल्क डील, नो ये under perform in the sector, ठीक है। Delivery volume has been for, अच्छा ठीक है। दस साल में इसने वन वन सेवन, ठीक, it's sector in the sector अगर हम देखते हैं सेक्टर में there are positive stocks. So यहाँ पे इसका जो दिखा रहा है फ्लैट मूवमेंट है। uh, अगर टेक्निकल एनालिसिस करते हैं तो it's kind of bearish and bullish, quality is below average, valuation is very expensive. Okay, valuation इसका होना चाहिए 552 के नीचे, अभी it's way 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 higher. ये सब जो होता है ना, ये आपको एक बेसिक अंडर अंडरस्टैंडिंग दे देता है कि कितना वैल्यूएशन होना चाहिए, फेयर वैल्यू कितना होगा नहीं होगा। सो, आप जो है सही तरीके से डिसीजन ले पाते हैं। So this is a very useful website, क्योंकि आपको यहाँ पे आपको फ्री एनालिसिस आप मोटा मोटी कर पाते हैं। और उसी तरीके से मैं फ्री एनालिसिस करता हूँ, फिर उसके बाद देखता हूँ कि भाई whether I am interested or not. Interested होने से फिर फर्दर मैं उसके बारे में ज़्यादा स्टडी करता हूँ, मैनेजमेंट के बारे में, फलाना फलाना जो भी है। उसका चार्ट अगर देखते हैं, चार्ट ऑलरेडी आपने चेक किया हुआ है। uh, तो अभी यहाँ पे अगर हम 50 D M A two hundred D M A के साथ अगर हम देखते हैं यहाँ पे, सो 50 डी एम ए के साथ अगर हम कंपेयर करते हैं, 200 डी एम ए के साथ कंपेयर करते हैं, तो ये जो है already it is over valued. तो ये जो एरिया है यहाँ पे ऑलरेडी ओवर वैल्यूड है, ये दिखा रहा है यहाँ पे। ओके, सेल्स अगर देखते हैं तो सेल्स ग्रोथ हुआ है आपका 2019 में 53 करोड़ था, यहाँ पे 88 करोड़ है। एक्सपेंसेस 47 करोड़ था, या एक्सपेंसेस भी बढ़ा हुआ है। यहाँ पे मार्जिन जो है बहुत स्लिम मार्जिन है, जैसे आप देख पा रहे हैं बहुत स्लिम मार्जिन है। अगर हम इसको चेक करते हैं, वेरी स्लिम मार्जिन। यहाँ पे देखिए 53 करोड़ है एंड 53 और यहाँ पे 6 करोड़ का प्रॉफिट है। यहाँ पे भी अराउंड 6 करोड़ का ही प्रॉफिट है, ज़्यादा कुछ नहीं है। ऑपरेटिंग मार्जिन आपका जो 10% यहाँ पे था वो आस्ते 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 पर गिरा हुआ है। ऑपरेटिंग मार्जिन तो यहाँ पे एक परसेंट से भी नीचे है, वो भी यहाँ पे गिरा हुआ है। So this is something that that we need to look into. Other income जो है that has stayed norm low, that is perfectly fine. And profit before tax, tax is also very very high.
लॉस, ओके, ईपीएस जो है, ईपीएस भी आपका यहाँ पे माइनस माइनस माइनस, ठीक है। ईपीएस जो है that is also not very attractive, क्योंकि बहुत सारा वेरिएशन हमें जंप देखने को मिल रहा है। So we need to understand the financials. हमें थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग रहा है कि फाइनेंशियल्स इतना वीक क्यों हो रहा है, इस कंपनी का फाइनेंशियल्स तो इतना वीक नहीं होना चाहिए। एक बार देख देख ले देख लेते हैं इसको एक बार। Cash reserves has stayed almost the same question. ये बोरोइंग्स इन्होंने बढ़ा लिया है और बोरोइंग्स इन्होंने बढ़ाया हुआ है, वो देखना पड़ेगा बोरोइंग्स के यहाँ पे बढ़ा हुआ है। कैश वर्क मतलब कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस भी इनका उतना अच्छा नहीं है। यहाँ पे दस करोड़ जो है वो मे बी एक्सपेंडिंग कर रहे हैं जो आपका ग्रोथ है। Cash conversion cycle has been the same, inventory days has gone up and debtor days has gone up. So things are not looking positive. Although यहाँ पे जो है इन्होंने अपना प्रमोटर होल्डिंग आस्ते आस्ते बढ़ाया है एंड इसमें एफ आई आई कोई इन्वेस्टमेंट नहीं किया है, डी आई आई ने पूरा छोड़ दिया है and public and public is holding. So no, not really, I am not interested in this company to be honest. And even if it's even though it's a you know this company कि इनका सेवेंटी फाइव परसेंट मार्केट है, पर जैसे आपने समझ में आया कि मैंने क्या बताया, जैसे आप देख रहे हैं कि बी बी प्लस है, सो लॉन्ग टर्म में it might default, there is a chance that B B B B B plus जो भी है स्टेबल दिखा रहा है, बट बी में जो है मैं उसको टच नहीं करूँगा। रीज़न बिकॉज uh, उसका जो डेट है that is near about the market capitalization, तो वो डिफ़ॉल्ट कर सकता है। So that is something to be care concerned about. और उसी के साथ साथ जैसे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे कैपिटल इरोजन हुआ है over a period of time. दो हज़ार आठ में अगर इतना पैसा दिया था इसमें, चौदह साल में उसने कोई रिटर्न नहीं दिया, कैपिटल इरोजन हुआ है। एंड ऑल्सो इसमें ग्रोथ भी मेरे को दिख नहीं रहा है। एंड ये बहुत ही एक स्मॉल मार्केट में एक स्पेसिफिक नीश प्रोडक्ट सेल करता है, although and it is heavily dependent on its buyers, चार पांच बायर ही है, उससे मैक्सिमम पैसा आता है। एक्सपोर्ट मार्केट में उसका कुछ नहीं है। And although they are trying to get into diversify कर रहे हैं अभी, but after fifty years they are still diversifying. तो this is something to be concern about. Maybe diversify करने के लिए ये पैसा मार्केट से उठा रहे हैं। So what's my feedback on this company? I will not touch this company, I will not at all touch this company because from my point of view it's fine. अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग वेडिंग करना चाहते हैं, इट्स ओके, बट मैं ट्रेडिंग नहीं करता हूँ, मैं इंट्रा डे शॉर्ट टर्म नहीं करता हूँ। I look for value value based company जो मेरे को लॉन्ग टर्म में कैपिटल अप्रिसिएशन देगा and also it will give me dividend. This company sadly does not give me that uh, kind of a vibe and feeling. So although it's a monopoly, but it's not going to work. So इसलिए हमेशा जो है कहीं पे भी आपने मोनोपोली दे के स्टॉक परचेज कर लिया, ऐसा मत कीजिए। आप जाइए चेक कीजिए फंडामेंटल्स को, आपको तब पता चलेगा कि भाई मूवमेंट क्या हो रहा है, क्या हो क्या रहा है, अंदर क्या माल, अंदर माजरा क्या है। अगर मैं पी रेशियो भी अगर मैं चेक करता हूँ, पी रेशियो भी यहाँ पे अगर मूव करते हैं, इसके पहले तो पूरा लॉस था मोस्ट प्रोबेबली, फिर उसके बाद इसने प्रॉफिट कमाना शुरू किया है। एंड I am not sure, मतलब दो हज़ार आठ में इसका लिस्टिंग हुआ था, यहाँ पे उसका कोई ईपीएस का रिपोर्ट ही नहीं है। So that is something to be concern about. And सेल्स मार्जिन जो है इट्स ओके, प्राइस भी जो है बहुत मूवमेंट कर रहा है। So this is something I am very concern about. Already ये फिफ्टी डी एम ए के नीचे for for a very long period of time, दो हज़ार मतलब दो साल से तीन साल से बहुत ही स्लो मूवमेंट चल रहा है। So there is something which is not really right with this company. So I will not be interested in investing in this company. तो अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं it's completely up to you, but I will not touch this company. So thank you for watching this video. आपका क्या फीडबैक है नहीं है मुझे ज़रूर बताइएगा, और uh, क्या अगर आपको पसंद आया, जो भी पसंद आया, पसंद नहीं आया, कुछ अगर बोलना चाहते हैं डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में बताइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब जो बनता है आप कीजिए। Thank you for watching this video.